हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं शिवम कुमार। आपका मेरे बेहतर Singh Musical Channel में बहुत ही बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि Roland xps 10 keyboard में पेन ड्राइव का यूज कैसे करें। बहुत से लोगों ने मुझे कमेंट करके कहा कि सर इसके बारे में भी एक वीडियो बनाइए, पेन ड्राइव के बारे में, कि अपने Roland xps 10 में पेन ड्राइव का यूज कैसे करें। तो दोस्तों, ज़्यादा देर ना करते हुए मैं आपको बताता हूँ कि अपने कीबोर्ड में पेन ड्राइव का यूज कैसे करें। तो दोस्तों चलते हैं। देखिए, ये मेरा कीबोर्ड है और ये मेरा पेन ड्राइव है। मैं अपने कीबोर्ड में अपना पेन ड्राइव लगा रहा हूँ। देखिए, मैंने अपना पेन ड्राइव लगा लिया है। तो दोस्तों, आपको क्या करना है, आपको अब जो हमारा कीबोर्ड का जो बैकअप है, जो हमारी टोन बनी हुई है हमारे कीबोर्ड में, वो डाटा अपने पेन ड्राइव में हम कैसे लें, उसका बैकअप जो हमने भी जैसा भी हमारा बैकअप बना हुआ है बिल्कुल सेम वैसा वही बैकअप हमारे पेन ड्राइव में कैसे जाए। तो दोस्तों, आपको क्या करना होगा, स्क्रीन की तरफ लेके चलता हूँ। हम्म, देखो दिखाई दे रहा हो, आपको जाना है मेन्यू में। थोड़ा कैमरा की दिक्कत हो रही है। आपको जाना है मेन्यू में। मेन्यू में जाके आपको दबाना है कर्सर राइट। कर्सर राइट दबा दबाते रहना है। देखो यूटिलिटी, आपको जाना है यूटिलिटी में। यूटिलिटी में जाकर आपको एंटर कर देना है। एंटर, देखो आपके सामने आ रहा है बैकअप। तो दोस्तों, जो आपका आपके कीबोर्ड में बैकअप है वो बैकअप आप अपने पेन ड्राइव में लेना चाहते हो तो बैकअप पे एंटर कर देंगे और यहाँ आ रहा है बैकअप, बैकअप नेम। तो दोस्तों, आप अपने बैकअप का नाम कुछ भी रख सकते हो, आपका जो नाम है वो कर सकते हो, जो आपकी मर्जी हो वो डाल सकते हो। जैसा कि देखो, मैं आपको एग्जाम्पल करके दिखा देता हूँ। मेरा नाम है देखो शिवम, तो मैं इस पर अपने कुछ पहचान अपना नाम का वो डाल डाल देता हूँ, Roland xps 10। हम्म, देखो मैं डाल रहा हूँ। प्लस माइनस से भी कर सकते हो, आपके जो नाम की स्पेलिंग है वो प्लस माइनस से आ जाएगी एस, और फिर कर्सर राइट दबा के आगे कर सकते हो।
मैं एस के डाल देता हूँ। ये इसमें आ रहा है X P S ten S K डाल दिया है मैं अपने की बैकअप का नाम। तो हमको क्या करना है, जो ऐसा भी आपकी मर्जी हो आप वैसा नाम डाल सकते हो। आपको एंटर कर देना है। अब एंटर करके आपको ये एक बार और एंटर की पूछेगा कि आपको यही बैकअप करना है कि नहीं, तो हमको यही बैकअप करना है, हम एंटर कर देंगे। देखो लोडिंग हो रहा है। लोडिंग होने में थोड़ा टाइम लगता है, पर कोई बात नहीं, आराम से लोडिंग हो रहा है। अब ऐसा करने से दोस्तों आपका जो बैकअप है वो इस पेन ड्राइव में आ जाएगा। देखिए धीरे धीरे लोडिंग हो रहा है। देखो लोडिंग हो चुका है। अब हम इस पेन ड्राइव को निकाल लेंगे। तो दोस्तों जो आपके कीबोर्ड में बैकअप था, जो भी टोन थी, वो आपके इस USB Pandrive में आ चुकी हैं। तो दोस्तों कई बार एक बार और होती है कि कई बार ये हो जाता है कि जैसे अब हमारा बैकअप आ चुका है, हम अपने कीबोर्ड में कुछ छेड़खानी कर लेते हैं या हमको यही बैकअप कोई दूसरे कीबोर्ड में डालना है, तो हम उस बैकअप को दोबारा से इसी कीबोर्ड में या दूसरे कीबोर्ड में कैसे डालेंगे। तो दोस्तों आपको क्या करना है, देखिए मैं अपने पेन ड्राइव को लगा रहा हूँ। मैंने अपना पेन ड्राइव लगा लिया है। तो अब क्या करना होगा, मेन्यू में जाएंगे, मेन्यू में जाके हमको जाना है फिर से यूटिलिटी। देखो स्क्रीन की तरफ देख लीजिए, यूटिलिटी आ गया। अब यूटिलिटी, यूटिलिटी पर आपको एंटर कर देना है। एंटर करके आपको कर्सर राइट दबाना है। यहाँ आ रहा है देखो रिस्टोर, तो रिस्टोर में जाके आपको एंटर कर देना है। एंटर करके देख लीजिए यहाँ आपके जो सारे बैकअप हैं, जो आपके आपने किस नाम से ऐड किए थे वो बैकअप आ जाएंगे। देखिए मेरे, मैंने बहुत सारे बैकअप बना रखे हैं, वो मेरे बैकअप आ चुके हैं। देखो मैंने बनाया था, हम्म, रॉयल एंड एक बनाया था X P S ten S K, मैंने यही बैकअप बनाया था। अब मैं इसी बैकअप पर एंटर कर दूंगा। देखो एक बार और एंटर कर दूंगा, देखो लोडिंग हो रहा है। दोस्तों ऐसा करने से क्या आप, ऐसा करने से आपका जो बैकअप पहले वाला था वही बैकअप आपके कीबोर्ड में आ जाएगा। देखिए एक अब आ रहा है, इस पर आ रहा है कंप्लीटेड टर्न ऑफ पावर। तो आपको एक बार बंद कर कर चालू कर लेना है अपना कीबोर्ड। देखिए मैंने बंद करके चालू कर लिया है। देखिए जो बैकअप था वो आपके कीबोर्ड में आ चुका है। देखिए मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ।
जो मेरा बैकअप था वो मेरे कीबोर्ड में आ चुका है। तो दो, तो दोस्तों इस प्रकार से आपको अपना बैकअप पेन ड्राइव में लेना है और जो पेन ड्राइव में की टोन है वो अपने कीबोर्ड में लेनी है। दोस्तों इसी प्रकार से आपको करना है। सब कुछ आसान तरीके से है, ज़्यादा कुछ हार्ड नहीं है। आपकी आशा करता हूँ आपकी समझ में आया होगा। तो दोस्तों अगर आपकी समझ में आया है, अगर मेरी वीडियो से आपको कुछ लाभ हो रहा है तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए। अगर दोस्तों आपको कोई भी प्रॉब्लम हो या कुछ भी दिक्कत हो, आ, अगर आपकी समझ में वीडियो के माध्यम से नहीं आया है तो मुझे कमेंट कर कर आप बता सकते हैं कि हमको सर क्या समझ में नहीं आया है, तो मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा। और दोस्तों जो भी आपको Roland xps 10 के बारे में कुछ भी जानकारी चाहिए, जो भी चाहिए वो मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।